Hello friends, welcome to my channel home science. Friends देखिए, आज मैं आपके लिए एक कलर का ये बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेके आई हूँ। ये देखिए, जेंट्स स्वेटर के लिए बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन है और ये देखिए जितना देखने में सुंदर दिखता है, इसको बनाना भी उतना ही आसान है। जेंट्स स्वेटर के लिए सुंदर सी डिज़ाइन, वैसे तो आप इस किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं, लेकिन जेंट्स स्वेटर में ये डिज़ाइन बनने के बाद में बहुत ही सुंदर दिखेगा। और हमारा डिज़ाइन है बारह सिलाई में ही बनकर के कंप्लीट हो जाता है। देखिए ये कितना सुंदर दिख रहा है। फ्रेंड्स, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें चाहिए ऑड नंबर में फंदे या फिर टू के मल्टीपल प्लस बन करके दो के गुणे दो फंदे चाहिए और उसमें हम एक फंदा और जोड़ देंगे तो हमारा डिज़ाइन है कुछ इस तरह से बन करके आएगा। और ये हमारा डिज़ाइन है लाइट कलर के स्वेटर में बहुत ही सुंदर दिखता है। लाइट कलर में आप इसे बनाएंगे तो बहुत ही सुंदर दिखेगा। तो फिर इस पैटर्न को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने यहाँ पर लिए हैं टोटल पंद्रह फंदे। पंद्रह फंदे हमने यहाँ पर लिए हैं। और देखिए बॉर्डर तो हमने ये सादा उल्टी सिलाई बना ली है। आप अपना बॉर्डर बना लें और उसके बाद में डिज़ाइन है वो हमारा इस तरह से बनेगा। देखिए हमारी जो पहली सिलाई होगी, साइड वाला हमने फंदा उतार दिया है और धागे को अपनी तरफ करेंगे, उल्टा फंदा बनाएंगे और एक फंदा बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर से धागे को अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे और सीधे फंदे को उतार लेंगे। देखिए हमारे इस पैटर्न में जो सीधी तरफ से ये सीधा वाला फंदा होगा, इसको बुनेंगे नहीं, हर सिलाई में इस फंदे को हमें उतारना ही होगा। तो आप पहली सिलाई को इस तरह से बना लें। पहली सिलाई को कंप्लीट करने के बाद में उल्टी तरफ आते हैं रॉन्ग साइड पे। तो देखिए यहाँ पर हमने सीधी सिलाई में सीधा वाला जो फंदा था इसको बिना बुने उतारा था। तो उल्टी तरफ से हमें क्या करना होगा, देखिए उल्टा फंदा बनाएंगे और ये जो सीधा फंदा दिख रहा है इसको हम सीधा बनाएंगे। जो उतरा हुआ सीधी तरफ से फंदा था तो इसको हम उल्टा बना लेंगे और सीधे फंदे को सीधा बनाएंगे। दूसरी सिलाई हमें इसी तरह से कंप्लीट कर लेनी होगी। सीधे पे सीधा फंदा बुनना है और उल्टे पर उल्टा फंदा बुनना है। जो जैसे फंदे हैं उनको वैसा ही बनाएंगे। तीसरी सिलाई पर साइड वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे और देखिए ये उल्टे वाले फंदे को ऐसे ही बनाएंगे और जो सीधा फंदा दिख रहा है इसको हमने बिना बुने ही उतार लेना है। इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे, सीधे फंदे को, और उल्टे फंदे को बनाएंगे। तीसरी सिलाई को ऐसे ही कंप्लीट करेंगे।
चौथी सिलाई पर सीधा फंदा है, उसको सीधा बुनेंगे और उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे। सीधी तरफ़ से जो हम फंदा उतारेंगे, उसको उल्टी तरफ़ से बना लेंगे। ये हमारे पैटर्न की चौथी सिलाई है। पांचवी सिलाई पर भी उल्टे फंदे को बना लेंगे और इस फंदे को बिना बुने ही उतार लेंगे। छठी सिलाई पर भी सीधे फंदे को सीधा बनाएँगे और देखिए उल्टे फंदे को उल्टा बनाएँगे। अब देखिए फ्रेंड, छह सिलाइयाँ यहाँ तक हमने बना करके कंप्लीट कर ली है। सातवीं सिलाई पर आते हैं। तो देखिए साइड वाला फंदा हमने यहाँ पर बिना बुने ही उतार लेना है और धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और ये उल्टा फंदा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो हमने एक, दो, तीन यहाँ पर हमारे ये बिना बुने जो सीधी तरफ़ से हमने फंदे उतारे, तीन फंदे दिख रहे हैं, एक ये एक ये एक ये। तो अब देखिए सबसे जो एंड में फंदा है, इसमें हम सिलाई को डालेंगे, यहाँ से एक लूप बनाएँगे। फिर हम दूसरी जगह पर डालेंगे, यहाँ पर भी हम एक लूप बनाएँगे और तीसरी जगह पर डालेंगे, यहाँ पर भी हम एक लूप बनाएँगे। और इस वाले फंदे को बिना बुने ही उतार लेंगे और ये जो सबसे पहले हमने फंदा उठाया था, इससे हम इन तीनों फंदों के ऊपर से उतार देंगे। फिर ये दूसरा फंदा होगा, इसको भी उतार देंगे और ये जो तीसरा वाला फंदा था, इसको भी उतार देंगे। और तीसरा वाला फंदा हमने उतारा, इसको हम हल्का सा पीछे से खींचेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और यहाँ पर हम एक उल्टा फंदा बनाएँगे। अब इस वाले फंदे को यहाँ पर हमने फिर से बिना बुने ही उतार लेना है, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और ये वाला डिज़ाइन है यहीं पर बनाएँगे। ये लास्ट वाले फंदे, पहले लास्ट वाले में डाला हमने, यहाँ पर एक लूप बनाया, दूसरे में भी डाल के एक लूप बना लिया। अब जो एंड में तीसरा वाला जो फंदा है इस पर भी हम डालेंगे सिलाई को, यहाँ से भी एक फंदा बनाएँगे। अब ये वाला जो फंदा है इसको हमने बिना बुने ही उतार लेना, इसको बुनना नहीं है। और देखिए जो सबसे पहला वाला फंदा है इसको हम तीनों फंदों के ऊपर से उतार देंगे। इसके बाद में ये दूसरा वाला फंदा है इसको भी उतार देंगे और जो तीसरा वाला फंदा है इसको भी उतार देंगे। और हल्का ये धागे को खींचेंगे और यहाँ पर देखिए हमारी एक पत्ती बन जाएगी। और फिर से हम धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे, और इस बिना बुने फंदे को बिना बुने ही उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, उल्टा बनाएँगे। अब देखिए फिर से हम यहाँ पर एक दो तीन तीसरा वाला जो फंदा दिख रहा है यहाँ पर सिलाई को डालेंगे और यहाँ से हम एक लूप बनाएँगे।
दूसरे फंदे में भी सिलाई को डालेंगे, यहाँ से भी हम एक फंदा बनाएँगे, फिर तीसरे फंदे में भी डालेंगे, यहाँ से भी हम एक फंदा बनाएँगे। इस फंदे को बिना बुने ही उतार लेंगे। जो पहला वाला फंदा है इसको हमने सबसे पहले उतारना है, बाद में दूसरे वाले फंदे को उतारना है और लास्ट में वो सबसे बाद में फंदा उठाया था इसको हमने उतार देना है। हल्का सा धागे को पीछे से खींचेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, उल्टा फंदा बनाएँगे, धागा पीछे, और इस वाले फंदे को बिना बुने ही उतार लेना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, साइड वाला फंदा सीधा, इसको भी बिना बुने ही उतार लेंगे। अब देखिए यहाँ पर भी उल्टी सिलाई पर उसी तरह से हमें बनानी है। जो बिना बुना फंदा था इसको हमने उल्टा बुनना है और ये जो सीधा फंदा दिख रहा है इसको हमें सीधा बनाना है। ये हमारे पैटर्न की आठवीं सिलाई है। नौवीं सिलाई पे आते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने जैसे यहाँ से शुरुआत की थी तो हमने यहाँ से लेकर के यहाँ तक हमने टोटल छः सिलाइयाँ बनाई, सातवीं सिलाई में ये डिज़ाइन डाला, आठवीं सिलाई में उल्टी तरफ से हो गई। अब देखिए इसके बाद में हमें क्या करना होगा कि हम आगे से, क्योंकि ये शुरुआत यहाँ से कर रहे थे इसलिए हमने यहाँ पर ये छः सिलाइयाँ बनाने के बाद डिज़ाइन डाला सातवीं सिलाई में। अब यहाँ से हमें केवल चार सिलाइयाँ ऐसी बनानी होंगी कि साइड वाला फंदा उतारेंगे और इस फंदे को उल्टा बुनेंगे और धागा पीछे, और इस फंदे को फिर से हम बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे। ये हमारी पैटर्न की नौवीं सिलाई होगी। दसवीं सिलाई पर भी उल्टा फंदा इसको उल्टा बुनेंगे और सीधे फंदे को सीधा बनाएँगे। शुरुआत में हमने छः सिलाई के बाद में सातवीं सिलाई में डिजाइन बनाया था क्योंकि शुरुआत थी, लेकिन आगे से मैं केवल चार सिलाइयाँ और बनानी होंगी और उसके बाद भी हमारा डिजाइन है बनेगा। तो दसवीं सिलाई भी कंप्लीट हो गई और उसके बाद में ग्यारहवीं और बारहवीं सिलाई, अगर शुरुआत से जोड़ेंगे तो बारहवीं सिलाई हो जाएगी। अगर आप ये मान लीजिए कि दो सिलाइयाँ वो फाउंडेशन सिलाई होंगी क्योंकि एक ही तरह से बनेगी इसलिए वो डिज़ाइन में आ जाती हैं।
शुरुआत में चौदह सिलाई में डिज़ाइन कंप्लीट होता है, लेकिन एक बार बनने के बाद में, शुरुआत के बाद में फिर बारह सिलाई में ही डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ से यहाँ तक ये टोटल बारह सिलाइयाँ हो गई और डिज़ाइन बनाने के बाद में हमने यहाँ पर चार सिलाइयाँ और बनाई हैं। तो अब देखिए अब हमारा डिज़ाइन है यहाँ पर बनेगा। साइड वाला फंदा हमने बिना बुने ही उतार लेना है, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने इस जो सीधे फंदे में डिज़ाइन बनाया था, तो अब की बार हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिज़ाइन बनाएंगे, इस फंदे पर डिज़ाइन बनाएंगे। देखिए यहाँ पर तो एक दो तीन, तीन तीसरा वाला जो फंदा है यहाँ पर सिलाई को डालें और यहाँ से हमने एक लूप बना लिया, दूसरे वाले में भी डालेंगे सिलाई को, यहाँ से भी एक लूप बनाएंगे, तीसरे में भी बनाएंगे, यहाँ से भी हमने एक लूप बना लिया। और इस वाले फंदे को बिना बुने ही उतार लेना है। और देखिए जब आप ये फंदे उठाएं तो थोड़ा फंदों को लूज रखें ताकि जो डिज़ाइन हमारा है थोड़ा सा उभर के आए। और जो लास्ट वाला फंदा इसको हमें थोड़ा सा खींचना होता है और ये दो फंदे थोड़े से लूज रहें। उल्टा बनाएंगे फंदा, इस फंदे को उतारेंगे, फिर से फंदा उल्टा बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पर फिर से देखिए इस लाइन में हमने डिज़ाइन नहीं बनाया तो अब हमारा यहाँ पर बनेगा एक दो तीन। तीसरे वाले फंदे में हमने सिलाई को डाला तो यहाँ पर हमने एक लूप बना लिया और दूसरे में भी डाला, यहाँ पर भी एक लूप बना लिया और तीसरे में भी डाला, यहाँ पर भी। इस फंदे को हमने बिना बुने ही उतार लेना है और पहले फंदे को उतारा, दूसरे वाले फंदे को भी उतार दिया और जो तीसरा वाला फंदा है इसको भी उतार दिया। और इस लास्ट वाले फंदे को थोड़ा सा पीछे से खींचेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, उल्टा फंदा बनाया और इस वाले फंदे को बिना बुने ही उतारना है। फिर से देखिए हमारा डिज़ाइन यहाँ पे बनेगा एक दो तीन। तीसरे वाले फंदे में यहाँ पर हमने सिलाई को डाला और यहाँ पर हमने एक लूप बनाया, दूसरे वाले में डाला, यहाँ से भी हमने एक फंदा बना लिया और तीसरे वाले में भी। तो देखिए यहाँ पर ये डिज़ाइन बनने के बाद में ये हमारी पांचवी सिलाई होगी और जो छठी सिलाई होगी वो उल्टी तरफ से होगी, रॉन्ग साइड से उल्टी सिलाई होगी। ये पांचवी सिलाई दोबारा डिज़ाइन बनने के बाद में साइड वाला फंदा हमने यहाँ पर उतार लिया। अब देखिए अगर शुरुआत से देखें तो हमारी ये तेरहवीं सिलाई होगी और जो चौदहवीं सिलाई होगी वो उल्टी तरफ से होगी। इस सिलाई को फिर वैसे ही बनाएंगे, उल्टे फंदे पे उल्टा बनाएंगे और सीधे फंदे पर सीधा फंदा बुनेंगे।
अब देखिए यहाँ तक ये डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद में फिर से आपको चार सिलाइयाँ बनानी होंगी। पांचवी सिलाई पर फिर से इस वाली जो लाइन है, ये वाली लाइन इसमें डिज़ाइन बनेगा। तो इसी, इन्हीं सिलाइयों को आप रिपीट करते जाइए। हमारा डिज़ाइन टोटल बारह सिलाई में ही बन करके कंप्लीट हो जाता है, लेकिन शुरुआत वाली जो दो सिलाई है उनको मिलाएँगे तो ये टोटल चौदह सिलाई में कंप्लीट हुआ जाके। इन्हीं सिलाइयों को आप रिपीट करते जाइए तो आपका डिज़ाइन बिल्कुल इसी तरह से बन करके आएगा जैसा कि हमने आपको ये बना करके दिखाया है। देखिए, बिल्कुल इसी तरह से डिज़ाइन बन करके आएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करना ना भूलें, ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन है आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.